Hello everyone, Total English के एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने मॉडल सेट 1 के Objective टाइप क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया था। तो आज हम लोग इससे आगे बढ़ेंगे और हम लोग Subjective टाइप वाले क्वेश्चन को देखने वाले हैं। अगर आपने Objective वाला वीडियो नहीं देख रखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या फिर आई वाले बटन पर भी क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी किए Subjective वाले पार्ट को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो इसमें दिया हुआ है वो है रीडिंग पार्ट। तो रीडिंग पार्ट को हम लोग पहले फिनिश करते हैं। यहाँ पर है एक पैसेज, तो पैसेज से यहाँ पर 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 2 मार्क्स कैरी करेगा एक क्वेश्चन का, मतलब टोटल हो जाएगा two into five is equal to ten marks. 10 marks का ये पैसेज है। तो पैसेज को फटाफट पढ़ते हैं। पैसेज में क्या कह रहा है, the horse is a domesticated one toed hoofed mammal. The natural life span of a domesticated horse is about 25 to 30 years. ये आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जो पैराग्राफ है वह किसके ऊपर दिया हुआ है, हॉर्स मतलब घोड़े के ऊपर दिया हुआ है। तो हॉर्स कैसा जानवर होता है, डोमेस्टिकेटेड होता है। डोमेस्टिकेटेड का मतलब जो जिसको हम लोग पाल सकते हैं, ठीक है। और टोड हूफ मैमल, मैमल का मतलब क्या समझ में आता है, तो मैमल आप लोग, आप लोग साइंस में पढ़े होंगे, है ना। तो मैमल जो होता है वो, अ, एक्चुअली, अ, एग नहीं देते हैं, वो लोग चाइल्ड को बर्थ देते हैं, इसीलिए उन्हें मैमल कहते हैं। तो ये उस प्रजाति से आता है, ठीक है। तो the natural life span of domesticated horse, जो डोमेस्टिकेटेड हॉर्स होता है एवरेज अगर बताया जाए तो उसकी ज़िंदगी होती है जो 25 से 30 साल की होती है। 10 years down from, uh, what is what it, it was in the wild, मतलब जो वाइल्ड एनिमल होते हैं उनकी उम्र इससे 10 साल अधिक होती है, और जो घर पे रहते हैं डोमेस्टिकेटेड रहते हैं वो 25 टू 30 ईयर्स के होते हैं, ठीक है। One can tell a horse age from the number of teeth it has, और हॉर्स का उम्र पता लगाने के लिए लोग क्या करते हैं, उसके दांतों को गिनते हैं। तो ये एक अच्छा तरीका है उसके एज को पता लगाने का। They get all their teeth by the age of 5, 5 साल की उम्र में हॉर्स के सभी टीथ आ जाते हैं। After which those teeth just get longer, और उसके बाद वो धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं जो दांत होते हैं। Horses can't breathe through their mouth, और वो लोग मुंह से सांस नहीं ले सकते, जैसे कि हम लोग ले सकते हैं, हम लोग नाक से भी ले सकते हैं, मुंह से भी ले सकते हैं, बट वो लोग ऐसा नहीं कर पाते हैं। They have 10 different muscles in their ears, मतलब पूरा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है कि उनके कानों में अलग-अलग 10 तरह के मसल्स होते हैं। Horses have a nearly 360 degree all round vision, और जो उनकी आंखें होती है, जो विजन होता है उनका, वो पूरा 360 डिग्री पूरा एक चक्र लगा के वो देख सकते हैं, ठीक है। The only place they can not see is directly behind और right in front of them, या तो वो अपने डायरेक्टली पीछे या एकदम फ्रंट को नहीं देख पाते हैं, ठीक है। तो बस यही दो जगह है जहाँ पर वो नहीं देख पाते हैं। आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। Therefore it is unsafe to stand behind a horse, इसीलिए कहा जाता है कि घोड़े के बीच में, एकदम बीच में खड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है। Each of the horse two eyes work independently, और उनकी जो दोनों आंखें होती है वो दोनों अलग-अलग भी काम कर सकती हैं इंडिपेंडेंटली, मतलब एक इधर देख रहा है तो एक दूसरा उधर देख रहा है।
A horse can sleep standing up as he is able to lock his leg muscles which prevents him from falling. Horse में एक और खासियत होती है कि वो खड़े खड़े सो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उनमें एक उनमें एक क्वालिटी होती है कि वो लोग अपने पैर के मसल्स को लॉक कर सकते हैं, इससे वो सोते वक्त गिरेंगे नहीं, इसलिए वो लोग खड़े खड़े भी सो जाते हैं। As horses become more domesticated humans have developed more uses for them. जिस प्रकार हॉर्स जो है वह घरेलू होते जा रहे हैं, इंसान उनको इस्तेमाल में लाने का अलग अलग काम सीखता जा रहा है। Such as serving as means of transportation, जो ट्रांसपोर्टेशन के लिए काम आता है, तो मतलब घोड़े पे बैठ के लोग कहीं भी चले जाते हैं। सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट, कितना लोग घोड़े को खेल दिखाकर उससे पैसे भी कमा लेते हैं। Today horses can be found in the care of humans all over world. पूरी दुनिया भर में आपको घोड़े मिल जाएंगे जो इंसानों के साथ रहते हैं, ठीक है। ये हो गया पैसेज। पैसेज से फटाफट हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, पहला क्वेश्चन है what is the life span of domesticated horse, मतलब जो पालतू वाले होते हैं उनका लाइफ पूछा गया है। तो यहाँ लिखा हुआ है the life span of the wild horse is 25 to 30 years. यहाँ पर एक मिस्टेक है, बुक में भी मिस्टेक रहता है, तो बुक पर आप लोग 100% बिलीव नहीं कीजिए, ठीक है, हल्का फुल्का मिस्टेक रहता है तो उसको आप लोग ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर वाइल्ड हॉर्स लिखा हुआ है, जबकि पूछा क्या, डोमेस्टिकेटेड हॉर्स पूछा हुआ, ठीक है। तो यहाँ बस वाइल्ड को काट कर डोमेस्टिकेटेड कर दीजिएगा, बाकी सब आंसर सही दिया हुआ। एज जो है वो सही है, 25 से 30 साल ही होगा, लेकिन ये बस वाइल्ड को काट के यहाँ पर डोमेस्टिकेटेड कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पालतू का पूछा है। How can one account how how can one count a horse age, horse की उम्र को कैसे गिना करते हैं, उसके दांतों से। तो इसी को लिखना है one can tell a horse age from the number of teeth it has, उसके दांतों से पता लगाते हैं। Why is it not safe to stand behind a horse, horse के सीधा पीछे खड़ा होना क्यों सेफ नहीं है, तो हम लोग पढ़े थे उसके बारे में। तो horses have a nearly 360 degree all round vision, nearly 360 होता है मतलब, ठीक है, 360 डिग्री तो होता है बट 100% नहीं बोल सकते नियरली, क्योंकि जो सिर्फ बैक साइड पोर्शन है वो उसका बचा हुआ रहता है, वो वहाँ पर नहीं देख पाता है, एक, और एकदम फ्रंट पर भी नहीं देख पाता, ये दो पोर्शन बचे हुए हैं, इसीलिए इसको नियरली 360 डिग्री बोला जाता है। इसके पीछे खड़ा होना खतरनाक हो सकता है, therefore it is unsafe to stand behind a horse, ठीक है। और उसके बाद चौथा क्वेश्चन क्या पूछा गया, how do horses help human, मनुष्य का किस तरह मदद करते हैं घोड़े। तो as horses become more domesticated humans have developed more uses of them. जिस तरह से वो डोमेस्टिकेटेड होते जा रहे हैं, इंसानों ने उसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना सीख लिया है। पैराग्राफ में सेम टू सेम दिया हुआ है, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन या सोर्स ऑफ इंटरटेनमेंट के लिए प्रयोग होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है find the antonym of indirectly from the given passage. Indirectly शब्द का एंटोनिम खोजना, मतलब एंटोनिम का मतलब क्या होता है, विपरीतार्थक शब्द जो उसका अपोजिट होता है। तो इनडायरेक्टली का अपोजिट क्या होता है, डायरेक्टली होता है, ठीक है। लेकिन ये जो डायरेक्टली वर्ड यहाँ आंसर में दिया हुआ है, ये आप लोग अपने मन से नहीं लिख सकते, ये पैसेज में होना चाहिए, ठीक है। तो पैसेज में ये जरूर दिया होगा, एक बार हम लोग नज़र डाल लेते हैं थोड़ा सा।
तो ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली वर्ड का प्रयोग किया गया है ना, डायरेक्टली बिहाइंड, तो इसी से वहाँ पर आंसर यूज़ किया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। आखिरी क्वेश्चन, नहीं सॉरी सिक्स और सेवन है, तो इसमें दिया हुआ सेवन, लेकिन लिखना क्या है एनी फाइव, बट हम लोग यहाँ पे सातों सातों पढ़ेंगे। एग्जाम में आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप सात में से पाँच को अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। Make meaningful sentences with the given word, मतलब वर्ड दिया हुआ उससे वाक्य बनाना है। ये जैसे वाक्य बनाने आता था पहले स्कूल में, वैसा ही ये यहाँ पे इंटरटेनमेंट और प्रिवेंट। इंटरटेनमेंट से क्या वाक्य बनेगा, the horse is the source of entertainment. Horse क्या है, सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट है, मतलब इससे मनोरंजन भी हो सकता है। और दूसरा है प्रिवेंट, प्रिवेंट मतलब होता है रोकना। तो इसको कैसे वाक्य में बनाएंगे हम लोग, horse can sleep standing up as he is able to lock his leg muscles which prevents him from falling. तो देखिए जो वाक्य है ये आपको पैसेज के अंदर ही दिया हुआ, अपने मन से सोच के नहीं लिखना है, तो बहुत ईजी है, बस आपको ये वर्ड को खोजना है, वर्ड के पास जो सेंटेंस है उसको आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, बहुत ईजी है। कंप्लीट द सेंटेंस, इसको जो वाक्य है ये अधूरा है, इसको हम लोग को पूरा करना है। The horse is a domesticated, क्या है, डोमेस्टिकेटेड एनिमल है, यहाँ पे एनिमल हो जाएगा आंसर। दूसरा, one can tell a horse age, one can tell a horse age twenty five to thirty years, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थर्टी ईयर्स दिया हुआ है, बट देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एक सेकेंड अभी बताता हूँ। ये आपको यहाँ दिया one can tell a horse age from the number of teeth होना चाहिए इट हैज़. तो यहाँ पर बुक में एक और मिस्टेक दिया हुआ है, ठीक है। बुक में हंड्रेड परसेंट बिलीव करना नहीं है, यहाँ पर मिस्टेक्स है, जो कि अभी तक मैंने दो मिस्टेक आपको खोज के दिखा दिए। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि हॉर्स का एज कैसे पता लगाते हैं, यहाँ पर दे दिया कि पच्चीस से तीस साल, कितना एज है ये थोड़ी पूछा जा रहा है, ये पूछा कैसे निकाल सकते हैं, इसीलिए इसका आंसर होगा from the teeth it has, तो दांतों से गिनकर पता लगाते हैं, ठीक है। दूसरा चीज़, एक और चीज़ मुझे यहाँ पर समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों इसमें फॉर्मेट यूज़ किया गया है। ये फॉर्मेट थोड़ा इसमें उटपटांग सा है, जो राइटिंग सेक्शन में है। राइटिंग सेक्शन में पूछा गया है कि इसमें से मतलब टोटल थ्री क्वेश्चंस हैं, ठीक है, question number eight, question number nine और क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें से आपको कोई भी दो ठो अटेम्प्ट करना है, लेकिन टेन कंपलसरी है, मतलब कहने का आठ या नौ में से कोई एक लिखना है और टेन तो लिखना ही लिखना है। तो आठ या नौ में क्या आया है, आठ या नौ में लेटर आया है। तो कौन कौन सा लेटर है, एक है इनफॉर्मल लेटर मतलब अनौपचारिक पत्र, और एक है फॉर्मल लेटर औपचारिक पत्र। और इसमें दसवां नंबर में है पैराग्राफ राइटिंग। तो पैराग्राफ तो आपको हंड्रेड परसेंट लिखना ही पड़ेगा, इसको नहीं छोड़ सकते हैं। ये दोनों में से कोई एक ठो को लिखना होगा। तो यहाँ पर मुझे क्या सही नहीं लगा कि इसमें जो लेटर है वो लेटर का फॉर्मेट जो है वो करेक्ट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटर का जो फॉर्मेट है वो करेक्ट नहीं है। लेकिन आप लोग तो बोलिएगा सर इसमें तो फिर हम लोग कैसे इसको पढ़ेंगे, तो एक काम आप लोग कर सकते हैं कि लेटर के फॉर्मेट के ऊपर मेरा एक सेपरेट वीडियो बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि अभी मैं पूरा फॉर्मेट पढ़ाने लगूंगा तो बहुत टाइम जाएगा, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, या फिर आई वाला बटन पर आप कहीं से भी क्लिक करके देख सकते हैं। फॉर्मेट के ऊपर जो पूरा संपूर्ण वीडियो है वो आपको बहुत हेल्प करेगा। लेटर का फॉर्मेट कैसा होना, जैसे कि पहले डेट कब आएगा, ठीक है, लेफ्ट साइड में सब होना चाहिए, ये देखिए राइट साइड में लिख दिया गया है, तो राइट साइड में नहीं होना चाहिए, लेफ्ट साइड में होना चाहिए था, ठीक है।
तो इसीलिए मैं इसके लिए वीडियो मेरा बना हुआ है, आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिए। तो ये जो आपका जो बॉडी है लेटर का, ये आपको काम आ जाएगा, क्योंकि बॉडी में तो वही लिखना है, ठीक है, बॉडी में मोर और लेस वही लिखना है, बस आपका जो फॉर्मेट है मतलब ऊपर में और नीचे में कैसा कैसा होना चाहिए, इसके ऊपर मेरा सेपरेट वीडियो बना हुआ है, आप वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन पूछा है, मैं, मैं बस मतलब समझा दे रहा हूँ और बॉडी ऑफ लेटर का मीनिंग बता देता हूँ। Write a letter to your younger brother, अपने छोटे भाई को पत्र लिखें, describing him the importance of time, समय का महत्व बताते हुए। तो समय का महत्व बताने के लिए अपने भाई को भी लिखना है, तो ये कौन सा पत्र हो जाएगा, अनौपचारिक हो जाएगा, मतलब इनफॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, we all are right, hope you will be fine too. इस तरह से आप शुरू कर सकते हैं कि हम लोग ठीक है, हो सकता उम्मीद है कि तुम भी ठीक होगे। There is a new beginning of your hostel and college, तो ये अब तुम्हारा हॉस्टल लाइफ और कॉलेज लाइफ का शुरुआत है। You have grown up, तुम बड़े हो चुके हो। Through this letter I want to tell you about the importance of time, इस पत्र के माध्यम से मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि समय का महत्व क्या होता है, ठीक है। मैं बस एकदम सिंपल हिंदी में समझा दे रहा हूँ एक एक चीज़। Time is very important in our life. अगर आपको एक बार नहीं समझ में आता है तो वीडियो को एक बार फिर से देख लीजिएगा जो जो मैंने एक्सप्लेन किया है, तो आपको दूसरा बार में अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। Time is very important in our life, समय हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होता है। Life let it never be wasted, मतलब इसे कभी बर्बाद नहीं करना। If once it is time it will never return. यहाँ पर यहाँ पर टाइम की जगह वेस्टेड होना चाहिए, फिर से मिस्टेक है, ठीक है। इफ़ वंस मतलब अगर ये एक बार वेस्ट हो गया, व्यर्थ चला गया, तो ये दोबारा वापस नहीं आता है। यहाँ टाइम को काट के वेस्टेड कर दीजिएगा, ठीक है। तीन मिस्टेक अभी तक हमने खोज लिए है, देखते हैं आगे और कितना मिस्टेक है। Have a good education and get good marks and give your time to good work and study. अच्छे से पढ़ाई लिखाई करो और अपना समय पढ़ाई लिखाई और मेहनत पर लगाओ, ठीक है। If you want to achieve success in life, अगर तुम ज़िंदगी में सक्सेस पाना चाहते हो, then learn how to use the time, तो समय का इस्तेमाल करना सीखो, ठीक है। And acid my understanding of things, ये यहाँ फिर से एसिड वर्ड यहाँ पे गलत है, ठीक है। यहाँ पर uh, ये सेंटेंस को आप रिमूव कर दीजिए क्योंकि ये सेंटेंस का मीनिंग नहीं बन पा रहा है, तो इसको मैं यहाँ पे काट देता हूँ। एक आध लाइन हटा हट भी जाएगा तो कोई ज़्यादा खास फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क किस चीज़ से पड़ेगा तो फॉर्मेट से पड़ेगा, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ फॉर्मेट के ऊपर में जो मेरी वीडियो है उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और टेक केयर ऑफ योर सेल्फ ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। योर ब्रदर, तो योर ब्रदर जो है ये लेफ्ट में होना चाहिए था, ये भी जो आपका एड्रेस है ये भी लेफ्ट में होना चाहिए था, चलिए कोई बात नहीं। uh, फिर से उसके बाद है एप्लीकेशन, तो ये फॉर्मल लेटर हो गया। एप्लीकेशन हेड मास्टर को लिखना है किस चीज़ के बारे में, asking him to make more book available in the school library, मतलब स्कूल लाइब्रेरी में ज़्यादा से ज़्यादा किताब अवेलेबल कराने के लिए। हो सकता है जैसे कि स्कूल में आपका लाइब्रेरी में ज़्यादा बुक नहीं होगा तो आप लोगों को पढ़, पढ़ते वक्त किताब खोजते होंगे तो नहीं मिल पाता होगा, तो ये एक समस्या है। इसका समाधान करने के लिए आपको प्रिंसिपल को लेटर लिखना है, ठीक है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ फॉर्मेट पर डिपेंड नहीं होइएगा, फॉर्मेट के ऊपर मेरे वीडियो देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं बस इसके मीनिंग को समझा दे रहा हूँ, बीच में क्या लिखना है, बॉडी में क्या लिखना है। विथ ड्यू रिस्पेक्ट, ठीक है, आदरपूर्वक।
I would like to inform you, मैं आपको सूचित करना चाहता हूँ, on behalf of the students of class 10, ठीक है, सभी स्टूडेंट जो Class 10 के स्टूडेंट हैं उनके बिहाफ में, मतलब वो सब भी यही कहना चाहते हैं, मैं बस उनका एक माध्यम बना हूँ, ठीक है। अ, क्लास 10 ए सेक्शन है, and that I draw, that I draw your kind attention regarding above, मतलब ये जो ऊपर अबव मतलब जो सब्जेक्ट मैंने लिखा हुआ है ना, इसी चीज़ के बारे में मैं यहाँ पर आपका ध्यान आक-, आकर्षित करना चाहता हूँ, अटेंशन लेना चाहता हूँ। I regret to point out that library lacks of some books for our studies, कि जो हमारा लाइब्रेरी है वो क्या है, उसमें कुछ किताबों की कमी है जो हम लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं। The books are on science and art subject, those books will help, those books will help us for our better result. तो कौन-कौन से किताब चाहिए, साइंस और आर्ट्स के, और इससे उन्हें रिजल्ट अच्छा मिलने में मदद मिलेगी, ठीक है। Therefore I request you to look into the matter to solve our problem as soon as possible. अतः मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप इस मुद्दे को कृपया देखें और जल्द से जल्द इसका समाधान निकाल दें, ठीक है। Thanking you your, your most obediently, इस, ये चीज़ भी इधर होना चाहिए था। चलिए ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं पैराग्राफ के ऊपर। पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में पूछा हुआ है, तो happiest day in your life, मतलब आपके जीवन का सबसे खुश, खुशी का दिन, ठीक है। तो शुरुआत कैसे किया गया है, इसको मैं मीनिंग को अच्छा समझा दे रहा हूँ। आप इस तरह से वाक्य बना बना के अपने मन से सोच सोच के लिख सकते हैं English में, ठीक है। I am a class 10 student, मैं कक्षा 10 का विद्यार्थी हूँ। And a lot of important things have not happened to me, क्योंकि मैं अभी छोटा हूँ तो मेरे, मैंने ज़्यादा ज़िंदगी देखा नहीं है। सही सही बात तो यही है, फैक्ट यही है। अभी मैं क्या कितना बताऊँ कि क्या खुशी है क्या दुखी है, अभी बस पढ़ ही रहा हूँ, ये शुरुआत में ऐसा लिख दिया गया। बट देयर आर डेज, लेकिन कुछ ऐसे दिन भी रहे हैं व्हेन आई वॉज हैप्पियर, ठीक है, when I was happier out of other days, जिसमें मैं बाकी दिन से ज़्यादा खुश था। One of those days can be called the happiest days of my life, तो उसमें से किसी एक दिन को मैं कह सकता हूँ कि वो मेरे ज़िंदगी का खुशी का दिन था। तो जैसे कि अब पैराग्राफ चेंज, अब कौन-कौन से दिन के बारे में ये बताया जा रहा है। Our school host an annual fest every year, हमारे स्कूल में एनुअल फंक्शन होता है हर साल। All kind of events and competition take place during that time, हर तरह का इवेंट कंपटीशन ये सब हो वहाँ पे करवाया जाता है। More than 20 other schools from all over the city join us in this fest, लगभग 20 से ज़्यादा स्कूल अलग-अलग शहरों से आके हमारे स्कूल में पार्टिसिपेट करते हैं। क्या-क्या होता है इसमें, जैसे कि डांस, म्यूजिक, पेंटिंग, पोएट्री, ये सब कंपटीशन यहाँ पर कराया जाता है। I write poetry since class 1, मुझे कविता लिखने का शौक है, मैं क्लास 1 से लिखता आ रहा हूँ। But no one knows about it except some close friend, लेकिन इसके बारे में ज़्यादा कोई जानते नहीं है सिवाय कुछ खास दोस्तों के, ठीक है। तो they always listen to my poems and review them, वो लोग मेरी कविता सुनते हैं और अपना प्रतिक्रिया देते हैं, रिव्यू देते हैं। So when the day came of annual fest they force me to participate, तो एनुअल फेस्ट में मेरे दोस्तों ने मुझे कहा कि तुम भी पार्टिसिपेट करो। I submitted my poem on the topic friends, तो मैंने फ्रेंड्स के ऊपर, दोस्तों के ऊपर एक कविता लिखी और उसको जमा कर दिया, सबमिट कर दिया।
I was not expecting anything but surprisingly gain the first position. मुझे उम्मीद नहीं थी बट मुझे क्या मिला, फर्स्ट प्राइज मिल गया। I was called on the stage and my poetry was read out loud. मुझे स्टेज पर बुलाया गया और मेरी कविता को ज़ोरों ज़ोरों से पढ़ा गया। I got a gold medal, a certificate and a gift hamper. इतना कुछ इसे मिला, इसलिए इनके लिए जो ये दिन था बहुत स्पेशल था, बहुत खुशी का दिन था। My parents did not know that I write and they were shocked. मेरे पेरेंट्स को भी नहीं पता था कि मैं इतना अच्छा लिखता हूँ, इसलिए वो भी शॉक्ड थे। The day that made the day happier, और इससे मुझे और खुशी हुई क्योंकि माता पिता को खुश देखते हुए हर बच्चे को खुशी मिलती है। This was the first time others appreciated my poem. और बाकी लोग जो मुझसे उतना क्लोज भी नहीं थे, अदर क्लास के बच्चे और बाकी टीचर्स, वो लोग, उन्होंने भी मेरी कविता को बहुत सराहना की। ठीक है, अब आते हैं ग्रामर के ऊपर। <clears throat> ग्रामर में पहला क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें आपको मॉडल्स भरना है। देखिए मॉडल का स्पेलिंग यहाँ रॉन्ग है, मॉडल का स्पेलिंग होता है एम ओ डी ए एल। ठीक है, चौथा मिस्टेक। चलिए आगे बढ़ते हैं। My sister dash dance when she was five. तो यहाँ पर आपको देखना है कि आ, क्या भरना है, कौन सा मॉडल। जैसे मॉडल में बहुत सारा ऑप्शन होता है, shall, can, may, might, could, can, बहुत सारे होते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, when she was five, past tense है, जब वह पाँच साल की थी तब वह नाच सकती थी या नाचती थी। ठीक है, तो पास्ट के लिए हम लोग क्या लगाते हैं, यूज टू लगाते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, माई सिस्टर यूज टू, नाचा करती थी, डांस किया करती थी, व्हेन she was five, जब वह पाँच वर्ष की थी। तो हम लोग को ट्रिक क्या था इसका, वॉज से पता चल गया कि ये पास्ट था। ठीक है, डैश गॉड ब्लेस यू। ठीक है, तो ये तो बहुत सिंपल था, मे गॉड ब्लेस यू, भगवान तुम्हारा भला करे, इस तरह से कोई कहता है। अब man worked hard so that he dash pass, तो एक एक व्यक्ति ने मेहनत की ताकि वो पास हो सके, तो सकना ये पॉसिबिलिटी है। ठीक है, तो पॉसिबिलिटी में यहाँ पर माइट लगा सकते हैं। ठीक है, तो इस इस तरह से हमने आ, सभी आंसर को कर लिया। हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे क्या दिया हुआ है, transform the following sentence as directed. अब यहाँ पर क्या करना है, रिमूव टू वाला है, तो रिमूव टू, टू को कैसे हटाते हैं, तो ये टी डबल ओ टू है। ठीक है, और एक होता है टी ओ टू। तो इसको लिखने का तरीका क्या है अभी हम लोग समझते हैं। तो इसमें पूछ रहा है Anita is too lazy to write, तो यहाँ पर तो क्वेश्चन में ही प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पर जो लेजी के पहले लगा हुआ है वो इस तरह से होगा, टू लेजी। ठीक कर लीजिए क्वेश्चन को, क्वेश्चन ही गलत रहेगा तो बच्चा कैसे सही बता पाएगा। ठीक है, तो थोड़ा बुक्स जो प्रिंट करते हैं उन्हें भी ये सब बातों का ध्यान होना चाहिए, बहुत सिली सिली मिस्टेक्स है। और <clears throat> जो बच्चे भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आ, मेरी उनसे रिक्वेस्ट रहेगी अपने फ्रेंड्स को इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो सब भी जो गलती है उसको ठीक कर लें और सही से अच्छे से पढ़ें। तो होगा टू लेजी टू राइट, ठीक है, उसके बाद टी ओ टू होगा, ये ठीक है, लेकिन यहाँ मिस्टेक है।
वो बहुत आलसी है कि उतना लिखता भी नहीं है। तो टी डबल ओ जो यहाँ पे होगा उसको हटा के हम लोग क्या लगाते हैं, सो लगाते हैं, ठीक है। देखिए टी डबल ओ जब सेंटेंस से हटता है तो सो और दैट का प्रयोग होता है, ये बात को याद रखिएगा, यही इसका तरीका है लगाने का, सो और दैट। तो सो कहाँ लगा, देखिए he is so lazy that he could not write, ठीक है। उसके बाद का सेंटेंस निगेटिव हो जाता है, इसीलिए कुड नॉट हो जाता है। वह इतना लेजी है कि लिख भी नहीं सकता है, ठीक है। ये बस बोलने का एक तरीका है, ये हो गया। अगला है who is not afraid of death, ये है एक प्रश्नवाचक, मतलब क्वेश्चन मार्क है, इंट्रोगेटिव है, इसको आपको चेंज करना है एसर्टिव में, ठीक है। तो एसर्टिव सेंटेंस को फुल स्टॉप से हम लोग एंड करते हैं। तो पूछा है who is not afraid of death, मृत्यु से कौन नहीं डरता है। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना कि everyone is afraid of death. फिर से एफ्रेड का स्पेलिंग यहाँ मिस्टेक है, इसको आप लोग ठीक कर लीजिएगा, पांचवा मिस्टेक, ठीक है। तो everyone is afraid of death, हर कोई मृत्यु से डरता है, ये फुल स्टॉप से लगाए हम लोग, इसीलिए एक एसर्टिव सेंटेंस है। अगला क्वेश्चन है Radha said to me please help me to lift the box. ये इसको आपको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, मतलब ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है, तो डायरेक्ट स्पीच दिया हुआ है, इनडायरेक्ट में चेंज करना है। So Radha said to me, इसके ऊपर मैंने अनेकों वीडियोस बनाए हैं अपने चैनल के ऊपर। ग्रामर में थोड़ा सा भी मिस्टेक होता है, थोड़ा सा भी आपको कन्फ्यूजन डाउट है तो मेरे वीडियोस को देख लिया कीजिए, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। डायरेक्ट इनडायरेक्ट के बहुत सारे क्वेश्चन मैंने सॉल्व करवाए हैं, ठीक है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, चाहे टेंस हो गया, चाहे मॉडल हो गया, बहुत सारे वीडियोज़ आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो Radha requested me to help to lift that box, क्योंकि यहाँ प्लीज़ हेल्प है तो please help me to lift the box है, इसीलिए यहाँ to help to lift the box हो गया, ठीक है। तो इसीलिए इसको हम लोग ऐसे चेंज करेंगे। राधा सेड टू मी था तो सेड के जगह क्या हो जाएगा, रिक्वेस्टेड हो जाएगा, क्योंकि प्लीज़ बोलने का मतलब क्या होता है, कोई किसको रिक्वेस्ट कर रहा है ना, इसीलिए वहाँ पे रिक्वेस्टेड हो गया, ठीक है। तो चलिए ये हो गया ग्रामर खत्म। अब लिटरेचर इसका लास्ट बच गया है, क्योंकि वीडियो बहुत लॉन्ग हो रहा है, इसीलिए मैं इसको नेक्स्ट पार्ट में कवर करूंगा। नेक्स्ट पार्ट कल आएगी जिसमें कि मैं पूरा लिटरेचर खत्म कर दूंगा, फिर हम लोग आएंगे सेट टू की तरफ, ठीक है। Thank you for watching the video, will meet in the next video with a new topic. Bye.